Hello friends, अगर आप लोग भी Canon का printer use करते हैं, तो Canon के printer में जो आपको ID card copy का एक option होता है, तो इस option के जरी आप किसी भी ID card के बोथ side को एक ही बार में scan करके आप copy कर सकते हैं, तो अभी आप screen पर देख सकते हैं यहाँ पर, अभी जैसे ही मैं ID card copy का option प्रेस करूँगा, बटन प्रेस करूँगा, आपकी screen में changes नजर आएंगे, तो यह देखिए मैंने प्रेस किया, और यहाँ पर जो ID card copy का option है, वो enable हो चुका हैं दोस्तों, तो इसके बाद आपको printer के upper cover को इस तरह से उपर उठाना है, देन आप देख सकते हैं, इस तरफ यहाँ पे कुछ आपको paper size लिखे हुए दिखाई देंगे, like A4 size, और यहाँ पे इस तरह से आपको, यहाँ पे कुछ Chinese में आपको लिखा हुए दिखाई दे रहा है, तो इसके यहाँ से लेकर आपको, इस तरफ भी आप देखेंगे, तो आपको कुछ paper sizes लिखे हुए दिखाई देंगे, तो यहाँ पर भी कुछ Chinese में लिखा हुआ है, तो इस area से लेकर आपको इस तरफ जो Chinese में कुछ लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, इतने से area में आपको अपने ID card को place करना है दोस्तों, तो अभी आप देख सकते हैं, हमारे पास यह voter ID card है, अब मैं इसको यहाँ पर front side इसको इस तरह से place करूँगा, then आपको printer की cover को इस तरह से close करना है, और यहाँ से आपको start button पे press करना है, तो start button प्रेस करते ही, वो जो front side है, उसकी scanning होनी शुरू हो जाएगी, तो scan होने के बाद यह बोलेगा, scan next and press start, तो आप फिर से printer के cover को उपर उठाएंगे, और जो आपके ID card का back side है, इसको इस तरह रखेंगे, तो आपको फिर से printer के cover को बंद करना है, और आप देख सकते हैं, अभी हम फिर से start button पे जब प्रेस करेंगे, पहले मैं यहाँ पे page को लगा देता हूँ, यह देखिए, plain paper है, तो अब आपको यहाँ पे start button पे प्रेस करना है, और आप देख सकते हैं, यहाँ पे back side की भी scanning स् scanning होने के बाद आपकी automatic यह copy होनी start हो जाएगी, और हमारा जो copy होके इस तरह से बाहर आ जाएगा, तो यह देखिए दोस्तों, आपका जो photocopy होके बाहर आ चुका है, दोनों आपका front side भी और आपका back side भी, तो इस तरह से आपने ID card copy के option से, अपने किसी भी ID card को copy कर लेना है दोस्तों, तो यह बहुत ही amazing feature मुझे इस printer में देखने को मिला, तो I hope आपको भी यह feature पसंद आया होगा, तो वीडियो को like जरूर करें, हमारे channel पर नए हैं, तो subscribe जरूर कर लें, धन्यवाद